नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विकास है, मैं एक आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट हूं और इन वीडियोस के माध्यम से मैं आप तक आपकी हेल्थ से जुड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन पहुंचाने की कोशिश करता हूं। तो आज हम समझेंगे कि थायराइड की समस्या में हमारा डाइट प्लान कैसा होना चाहिए। तो मैं आपको बहुत ब्रीफ में बताऊंगा और अगर ये बहुत ब्रीफ इंफॉर्मेशन को भी अगर आप अपने डाइट प्लान में शामिल कर लेंगे तो आप थायराइड की समस्या को बहुत हद तक कंट्रोल कर पाएंगे। तो इसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक की आ, क्या अवॉइड करना है और क्या खाना है, इन दोनों को अच्छी तरीके से समझते हैं। तो जब भी थायराइड की समस्या हो तो वैसे केस में आप गोभी, कॉलीफ्लावर जो सब्जी वेजिटेबल होती है, इसको पूरी तरीके से अवॉइड करें, इसे नहीं खाना। दूसरा स्पिनच, साग को नहीं खाना, साग को पूरी तरीके से कंट्रोल कर दें। तीसरा सोया, सोया से रिलेटेड जितने भी प्रोडक्ट होते हैं उनको पूरी तरीके से अवॉइड करें, उनको भी नहीं खाना है। इसके अलावा एक प्रोटीन होता है जिसको हम ग्लूटेन कहते हैं, ये वाइट ब्रेड में होता है, इसके साथ साथ ये पास्ता में भी होता है। तो ऐसे कोई भी प्रोडक्ट जिसके अंदर में ग्लूटेन प्रोटीन हो, इसको पूरी तरीके से अवॉइड करें। बेसिकली आपको इन सारी चीजों को थायराइड के केस में अवॉइड करना है। और आपको क्या खाना है तो आप ऐसा फूड लीजिए जिसके अंदर में सेलेनियम नाम का मिनरल हो, जैसे कि ब्राउन राइस। आप ब्राउन राइस आप ले सकते हैं। दूसरा ब्राजील नट्स आते हैं, ये सेलेनियम में बहुत रिच होते हैं, तो आप ब्राजील नट्स को जरूर लें। इसके अलावा आपको थायराइड के केस में मूंग की दाल खा सकते हैं, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा थायराइड के केस में मशरूम खा सकते हैं, मशरूम के साथ कर्ड भी ले सकते हैं, दही भी खा सकते हैं, ये भी थायराइड में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको सिर्फ क्लासिफिकेशन करना है क्या खाएं और क्या ना खाएं, इन दोनों के बीच में बैलेंस बना करके रखिए तो आप थायराइड, थायराइड की प्रॉब्लम से बहुत हद तक कंट्रोल कर पाएंगे। इसके अलावा नॉर्मली आप आधा घंटा वॉक करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मॉर्निंग में करें या इवनिंग में करें, ब्रिस्क वॉक करें, ये थायराइड के केस में बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, बहुत अच्छा रहता है। आधे घंटा योगा जरूर करें, इससे भी थायराइड को बहुत हद तक कंट्रोल किया जाता है। तो दोस्तों ये थी ब्रीफ इंफॉर्मेशन डाइट प्लान के बारे में थायराइड के केस में। आगे भी मैं आपको हेल्थ से जुड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देता रहूंगा। धन्यवाद।